आज एक अति महत्वपूर्ण विषय जो रिपोर्टर्स कलेक्टिव नामक वेबसाइट पे एक रिपोर्ट छपी है, तीन कृषि कानूनों की का जन्म कहाँ से हुआ, उस संदर्भ में काफ़ी डिटेल्ड रिपोर्ट दो भाग में रिपोर्टर्स कलेक्टिव में ये रिपोर्ट आई है। इसको लेकर आज देश इस सरकार से बहुत से प्रश्न पूछ रहा है। पहली बात तो ये इस रिपोर्ट के माध्यम से साबित हो गया है कि जो तीनों कृषि कानून जो हम कहते थे, हम लोग कहते थे किसान आंदोलन एक साल तक चला, आपको याद होगा, साढ़े सात सौ किसानों की जान उस आंदोलन में कुर्बान हो गई, जो इन धरनों से जो शव वापस गए अपने अपने गांव में, कोविड भी था, ठंड भी थी, इन परिस्थितियों में साढ़े सात सौ किसान इन धरनों से उनके शव वापस लौटे। ऐसी परिस्थिति में लगातार किसान आंदोलन जब चल रहा था, हम कहते थे ये कृषि कानून जो आए हैं तीन, ये किसान के हक के नहीं है, ये कहीं ना कहीं धनाढ्य लोगों को लाभ देने के लिए सरकार लेके आई। लेकिन सरकार के लोग इसके फायदे गिनवाते थे। लेकिन ये जो रिपोर्ट आई है अब रिपोर्टर्स कलेक्टिव में, उससे साबित हो गया है कि जो हम कहते थे वो सही है। ये जो कृषि कानून आए, ये देश के कुछ चंद धनाढ्य लोगों को लाभ देने के लिए सरकार लेके आई। उनके, उनकी लॉबिंग से, उन, उनके इशारे से समझिए ये सरकार, सरकार ने बिना किसानों से कंसल्ट किया, ये कंसल्ट किए बिना किसी भी कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए विशेषज्ञ से सलाह मशवरा के किए सरकार लेके आई। मैं पहले क्रोनोलॉजी में जाना चाहता हूं किस तरीके से ये सब हुआ। देखिए, फरवरी दो हज़ार, फरवरी 28 2016 प्रधानमंत्री जी ने कहा कि 2022 तक इनकम डबल के लिए हम अपना लक्ष्य रखते हैं। जैसे ही ये हुआ, उसके बाद अप्रैल 2016 में अशोक दलवई जी के अध्यक्षता में कमेटी सेटअप की गई सरकार के माध्यम से। ये भारत सरकार की कमेटी थी, इसमें कई मंत्रालयों से जुड़े हुए प्रतिनिधि शामिल थे। ऑफिशियल कमेटी थी जो इस संदर्भ में काम करा जिस कमेटी ने, और अंततः उस कमेटी ने 3000 पेज की रिपोर्ट सरकार को सौंपी भी, जिसमें कई अच्छे सुझाव भी इस कमेटी के हैं। लेकिन जब ये कमेटी कार्य कर रही थी, उसी दौरान एक शरद मराठे शरद मराठे नामक एक व्यक्ति ने नीति आयोग के वाइस चेयरमैन राजीव कुमार जी को एक पत्र लिखा और उस पत्र में लिखा कि डबलिंग इनकम के लिए मैं एक मॉडल प्रपोज करना चाहता हूं देश में, और इस मॉडल में तीन कंपनियां बने। एक कंपनी बने farm management company, farm management company जिसमें 500 से 1000 एकड़ तक की जमीन हो और जिसमें जितने भी फार्मर हो, फार्मर्स से वो जमीन ली जाए उनको इक्यावन प्रतिशत इनका जो है पार्टनर बना दिया जाए, बाकी बड़े उद्योगपति। दूसरी कंपनी बने जो कि प्रोसेसिंग एंड पैकेजिंग कंपनी, उसमें किसान का कोई लेना देना नहीं, और तीसरी मार्केटिंग कंपनी, उसमें किसान का लेना देना नहीं। वो तीन कंपनियां बने जो बड़े धनाढ्य बनाए, जो फार्म मैनेजमेंट कंपनी जो किसानों से जमीन लेके बनाई जाए पचास पाँच सौ से एक हजार एकड़, उसमें इक्यावन प्रतिशत जरूर किसान को दिया जाए। ये उन्होंने एक प्रपोजल लेते कहा कि एक मैं एक ये डबलिंग इनकम बड़ा मदद करेगी, और नीति आयोग से मैं मांग करना चाहता हूं, नीति आयोग इसको लेकर, प्रपोजल को लेकर एक टास्क फोर्स गठित करे। ज्ञात रहे, मैंने आपको जैसे कहा कि सरकार, भारत सरकार एक ऑफिशियल कमेटी बना चुकी थी अशोक दलवई जी के अध्यक्षता में, मगर जब वो कमेटी काम कर रही थी उसके साथ साथ ये टास्क फोर्स गठित करने की बात शरद मराठे, कौन है शरद मराठे? उनका कृषि क्षेत्र से कुछ लेना देना नहीं। शरद मराठे उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी से अमेरिका में रह रहे हैं, कहीं ना कहीं सत्तारूढ़ दल से और उनके जो एनआरआई, जो उनके संगठन से जुड़े हुए लोग हैं, उनसे इनका काफी अच्छा परिचय है और बार-बार इनको ऐसी डेलीगेशंस में या ऐसी सरकार की तरफ मीटिंग्स में शामिल होने का अवसर मिलता है जो आप और हम और आम नागरिक को नहीं मिलता। जैसे कि 2019 में वो princess of Spain chairman NABARD के साथ प्रिंसेस ऑफ स्पेन से वो मिले। आयुष, उनका कोई आयुष से भी लेना देना नहीं, लेकिन 2018 में एक टास्क फोर्स बनाई गई आयुष सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए, उसका भी उनको चेयरमैन बना दिया गया था। मगर ये ना तो इनका तो कोई आयुष से लेना देना, ना कृषि क्षेत्र से लेना देना। ये जो हैं, ये जनाब, इन्होंने, इनकी एक सॉफ्टवेयर कंपनी है यूएस के अंदर, यूनिवर्सल टेक्निकल सिस्टम्स। इन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग एमबीए करी है और एक और सॉफ्टवेयर, एक और कंपनी है universal technical systems private limited, ये इंडिया में रजिस्टर्ड कंपनी है। तो ऐसे व्यक्ति ने एक टास्क फोर्स कहा कि भाई कृषि क्षेत्र में किसान की, और नीति आयोग ने इनके सुझाव पर, नीति आयोग के मेंबर रमेश चंद ने लिखा कि proposal for establishing task force has been discussed with the Prime Minister's office and we will await their response before proceeding further. ये 2017 दिसंबर में लिखा गया। उसके बाद ये टास्क फोर्स गठित कर दी गई। तो क्या जवाब होगा वो आप समझ सकते हैं। टास्क फोर्स बना दी गई। यही नहीं, इस टास्क फोर्स में इन्होंने कहा, जो ये शरद मराठे, नीति आयोग, आप समझ सकते हैं, नीति आयोग एक यूएस के सॉफ्टवेयर इंजीनियर साल 1960 से वहां से, जिसको देश की कृषि से व्यवस्था से पता नहीं, उनके कहने पर टास्क फोर्स बना रही है। और उन्होंने कहा कि इस टास्क फोर्स में ये व्यक्ति लिए जाएं जिसमें उद्योगपति घरानों से संबंधित व्यक्ति, कॉरपोरेट सेक्टर से संबंधित व्यक्ति, कोई कृषि क्षेत्र से संबंधित व्यक्ति नहीं। और खुद को भी उन्होंने कहा कि मैं उस टास्क फोर्स में मैं अहम भूमिका मेरी रहे। उन्होंने एक दो की और उस टास्क फोर्स के अंदर एक कोई विनय चौथाई वाले जी हैं जो कि भाजपा के ओवरसीज के कई प्रोग्राम्स आयोजक वगैरह करते, आयोजन वगैरह करते हैं, उनका उन्होंने नाम सुझाया। एक संजय मरीवाला जी हैं, तो उन्होंने कईयों के नाम लिए जो ये संजय मरीवाला जी इनके खुद के बिजनेस पार्टनर हैं, कि ये टास्क फोर्स बनाई जाए जो देश की कृषि व्यवस्था के बारे में निर्धारित करे। वो बन गई टास्क फोर्स। अशोक दलवई की जी की जो कमेटी जो भारत सरकार ने ही बनाई थी, जिसमें सारे इंटर मिनिस्टीरियल कमेटी थी, वो अपना काम अलग कर रही है।
उस जो कि डबलिंग फार्मर इनकम और इनकम बढ़ाने के लिए उसको टास्क दिया गया था। जब उसने अपनी उसने चौदह वॉल्यूम के अंदर तीन हज़ार पेज की रिपोर्ट दी, जब उसने अपनी तेरहवीं वॉल्यूम सबमिट करी, यानी कि उस रिपोर्ट की तरफ़ कोई उसको अनसुनात किया जा रहा है, अनदेखा किया जा रहा है, तब इस दौरान ये टास्क फोर्स ने अपना काम पूरी तेज़ी से शुरू कर दिया। और इस टास्क फोर्स ने किससे कंसल्ट किया? टास्क फोर्स के कौन कौन ऐसे लोग थे जिनसे टास्क फोर्स ने कंसल्टेशन करी? टास्क फोर्स ने, the task force consulted hand pick big corporates such as Adani Group, Patanjali Ayurveda, Mahindra Group and Big Basket. इन ऐसे बड़े कॉरपोरेट घरानों से पूछा गया कि क्या होना चाहिए। ज़ाहिर है इन्होंने अपने अपने नज़रिए से सारी बात रखी और अंततः आपने देखा कि कोविड के दौरान बिना संसद में बहस किए तीन कृषि कानून आ गए। मैं एक उदाहरण देना चाहता हूँ, छोटा सा उदाहरण, क्योंकि तीन कानूनों में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन एक उदाहरण, अशोक दलवी जी की, की जो कमेटी सरकार द्वारा इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी थी, और एक और इत्तेफाक देखिए, इस टास्क फोर्स को भी के भी चेयरमैन अशोक दलवी जी को बनाया सरकार ने। नीति आयोग की जो शरद मराठे जी की टास्क फोर्स है, तो अशोक दलवी जी दोनों दोनों ही टास्क फोर्स के तो ये दोनों टास्क फोर्स के आ, की अध्यक्षता अशोक दलवी जी कर रहे थे। एक उदाहरण देना चाहता हूं, एसेंशियल कमोडिटी एक्ट, यानी कि जमाखोरी के खिलाफ सरकार के का ये एक ऐसा कानून कि कोई बिचौलिया किसान से कम कीमत पे खरीद कर और इतना जमा जमाखोरी के माध्यम से और ग्राहक को ज़्यादा कीमत पे बेचने का काम ना करे, ताकि किसान को भी और ग्राहक को भी दोनों के को चोट मारकर खुद का मुनाफा ना कमाए। इसीलिए जमाखोरी का एक कानून है एसेंशियल कमोडिटी एक्ट। और आपको याद होगा तीन कृषि कानून में से एक ये भी था कि इसमें बदलाव। अशोक दलवई जी की दो कमेटियाँ हैं। एक कमेटी जो दूसरी इंटर मिनिस्टीरियल कमेटी है, उसमें एक सुझाव ये है कि ये प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में एग्जेम्पशन दिया जाए, बीच का जो एंटिटी है वो, मगर वो तब दिया जाए जब वो एमएसपी पे परचेज करे। एमएसपी पे अगर खरीदती है तो बीच में वो रख सकती है, बीच की एंटिटी। मगर टास्क फोर्स के आगे अदानी समूह ने कहा, और अदानी समूह जैसे बाकी जो मैंने आपको नाम लिए, उन्होंने कहा कि ये ठीक है, बीच की एंटिटी को इजाजत दी जाए जमाखोरी करने की, असीमित और अनियंत्रित इजाजत दी जाए और एमएसपी पे खरीद करने की कोई कंडीशन ना हो, और यही मान लिया गया। कानून जब आया तो उसमें जो अशोक दलवई जी की भारत सरकार द्वारा जो इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी थी उसकी सिफारिश को ना मानकर ये जो ये थी जिसमें इनकी जो टास्क फोर्स थी, शरद मराठे जी की टास्क फोर्स, उसकी कंडीशन मान ली गई कि कोई एमएसपी पे खरीदने की अनिवार्यता नहीं है। ये दलवई जी की जो टास्क फोर्स है इंटर मिनिस्टीरियल, उसकी रिपोर्ट सार्वजनिक पब्लिक डोमेन में। अभी तक ये जो दूसरे जो दूस, नीति आयोग द्वारा जो ये इसकी रिपोर्ट पब्लिक डोमेन में नहीं है, लेकिन किस समूह ने क्या कहा, महिंद्रा ग्रुप ने क्या कहा उसमें सुझाव, अदानी समूह ने क्या कहा, पतंजलि समूह ने क्या कहा, वो सारा पब्लिक डोमेन में है। तो आज ये साबित हो गया है, जैसे मैंने कहा इस रिपोर्ट के आने के बाद, कि ये तीनों कृषि कानून किसान को लाभ देने के लिए नहीं, धनाढ्य लोगों को लाभ देने के लिए बनाए गए थे। किसान ये कहता रहा, हम लोग ये कहते रहे, आज ये साबित हो गया है। केंद्र सरकार को अपने ड्राफ्ट इस बिल के द्वारा अपने ड्राफ्ट पे इतना भरोसा था कि कोविड के दौरान बिना चर्चा करे संसद में उन्होंने ये ऑर्डिनेंस ये लेके आ गए कोरोना काल में, जबकि किसान संगठन की कोई ये मांग नहीं थी, पूरे देश में कोई किसान मांग नहीं कर रहा था, तभी किसानों को शक हो गया था। हमारा देश का किसान भोला जरूर है लेकिन समझदार भी है। ये जय जवान जय किसान का देश था और है और रहेगा, लेकिन भाजपा ना जवान की है ना किसान की है, भाजपा केवल धनवान की है, यह भी साबित हो गया है। और सरकार ये कहती थी कि किसानों को हम इनके लाभ समझाने में सफल नहीं हो पा रहे तीन कानूनों के, लेकिन सच्चाई ये निकली कि सर, किसान ये समझ गया कि इन बिलों के पीछे हकीकत क्या है। ये बड़े उद्योगपति धनाढ्यों को फायदा पहुंचाने के लिए और किसान को नुकसान पहुंचाने की नीयत से लाए गए हैं। किसानों को इन तीन बिलों के फायदे ना समझा पा रही भाजपा, बार बार कह रही थी हम नहीं समझा पा रहे, प्रधानमंत्री जी सबको फील्ड में भेजने की कह रहे थे समझाओ, लेकिन हकीकत है, हकीकत यह है कि किसान ये समझ गए कि इन तीन कानूनों के आने से कितना भयंकर नुकसान किसान का होगा। इस बात की तकलीफ बीजेपी को है। ये नहीं कि वो इनके तीन के फायदे नहीं समझा पाई, ये कि किसान समझ गया कि कितना भयंकर नुकसान किसान को होगा। और इसीलिए हम मांग करते हैं सरकार से, प्रेस रिलीज में बाकी डिटेल हैं, कि जब दलवई हमारी चार मांगे हैं, जब दलवई कमेटी की तीन हजार पेज की रिपोर्ट मौजूद थी तो नियमों को दरकिनार कर भाजपा ने गैर विशेषज्ञ एनआरआई उद्योगपति की बात क्यों सुनी? हाई लेवल टास्क फोर्स क्यों गठित किया गया नीति आयोग द्वारा? क्या वो किसानों के अधिकारों को कुचलने के लिए बनाई गई थी ताकि चुनिंदा धनाढ्यों को धनाढ्य मुनाफा कमा सकें? पहला प्रश्न। दूसरा, आखिर भाजपा सरकार को चुनिंदा पूंजीपतियों का फायदा कराना क्या इतना जरूरी है जिसके चलते उन्होंने देश की पूरी खाद्य व्यवस्था और कृषि सेक्टर को तार तार करने की साजिश रची? हमारा दूसरा प्रश्न। हमारा तीसरा प्रश्न, देश का जो अन्नदाता 140 करोड़ भारत नागरिकों का पेट भरता है, उसके साथ ऐसा ये सरकार ऐसा शत्रुपूर्ण व्यवहार क्यों कर रही है? हमारा तीसरा प्रश्न और हमारा अंतिम प्रश्न है, किसानों को गाड़ी के नीचे कुचलने वाली भाजपा सरकार ने किसानों को कॉस्ट प्लस 50% एमएसपी तो दिया नहीं, शहीद साढ़े सात सौ किसानों को ना मुआवजा, ना शहीद का दर्जा, ना उनके परिवारों में सरकारी नौकरी देने का काम हुआ और ना ही संसद में दो मिनट का मौन धरा गया। इतना ही नहीं, उनके खिलाफ केस दर्ज भी वापस नहीं हुए। अब जो आंदोलन खड़ंत खत्म कराते वक्त सरकार ने जो मांगे मानी थी, एमएसपी कमेटी का गठन करना, समय निर्धारित तरीके से एमएसपी को लीगल गारंटी देने का को क्रियान्वित करना और ये केस मुकदमे वापस लेना, इन सभी समझौते के जो फैसले हुए थे इनको पूरा करने की टाइमलाइन कब तक है? ये हमारा चौथा और अंतिम प्रश्न। ये चार प्रश्न आज हम सवाल सरकार से पूछते हैं।